आज डिस्कस करेंगे ऑटो कोलिमेटोर्स के बारे में। ऑटो कोलिमेटोर्स क्या होते हैं? ये एक तरह के ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स। ये काम क्या करते हैं? ये मेजरमेंट का काम करते हैं किसी एंगुलर डेविएशन का। मेजर एंगुलर डेविएशन मींस किसी एंगल के अंदर चेंज आना ये मेजर करते हैं। ऑप्टिकल टाइप के होते हैं, इनको बोलते हैं ऑटो कोलिमेटोर्स। तो देखते हैं इसके कौन-कौन से पार्ट हैं, वो कैसे वर्क करते हैं। इसका जो प्रिंसिपल है वो क्या है, पहले उसको समझ लेते हैं। जो इसका प्रिंसिपल है वो कहता है कि अगर कोई वेव या लाइट, अगर कोई लाइट बीम किसी फ्लैट सरफेस से टकराती है, ये फ्लैट सरफेस है और हम इसको कह सकते हैं कि ये मिरर है जो रिफ्लेक्ट करेगा इस रे को। अगर ये टकराती है 90 डिग्री पे, बिल्कुल इसके सीधे इससे टकराती है, तो ये रे सेम टू सेम अपना ओरिजिनल पाथ गेन कर लेगी, जैसे वो टकराई है वैसे ही वापस चली जाएगी। लेकिन अगर हम क्या करें, इस मिरर को थोड़ा सा टिल्ट कर दें, मान लीजिए हम इसको, हमने इसको टिल्ट कर दिया थीटा एंगल पे, तो जो ये रे आएगी जब ये इससे टकराएगी तो ये टू थीटा एंगल पे टिल्ट होगी, मींस डबल एंगल पे ये रिफ्लेक्ट होगी। एक तो था कि डायरेक्टली सीधा टकराए और फ्लैट जो मिरर है हमारा सीधा है, बिल्कुल 90 डिग्री पे है, तो इससे टकरा के वो अपना ओरिजिनल पाथ गेन कर लेगी। लेकिन दूसरे में हमने क्या किया, इसको थोड़ा थीटा एंगल टिल्ट कर दिया इस मिरर को, तो क्या हुआ, जो हमारी रे आई वो थीटा हमने टिल्ट किया है लेकिन टू थीटा के साथ रिफ्लेक्ट होगी, डबल एंगल के साथ ये थीटा है तो ये टू थीटा के साथ रिफ्लेक्ट होगी। तो ये प्रिंसिपल है ऑटो कोलिमेटोर का। इसको अच्छी तरह से समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई सोर्स है, ये लाइट सोर्स है, बीच में हमने एक लगा दिया ऑब्जेक्टिव लेंस। ऑब्जेक्टिव लेंस ये क्या करेगा, इस लाइट को इकट्ठा करके एक पॉइंट पे फेंकेगा और उसकी डायरेक्शन को सीधा कर देगा। यहाँ पे है मिरर, ये है मिरर, ये कितने पे है, 90 डिग्री पे हमने अभी ले रखा है। तो लाइट आएगी लाइट सोर्स से और इसके साथ जब टकराएगी इस लेंस के साथ, तो ये लेंस उसको सीधा कर देगा, बिल्कुल पैरेलल के अंदर कन्वर्ट कर देगा। और जैसे ही ये फ्लैट मिरर पे टकराएगी तो ये बैक हो जाएगी उसी डायरेक्शन में जिसमें आई थी, मीन्स अपना ओरिजिनल पाथ वो गेन कर लेगी।
ये तो है फर्स्ट केस। अब सेकंड केस में क्या है, मान लीजिए लाइट सोर्स है, ये है लाइट सोर्स, ये है ऑब्जेक्टिव लेंस। हमने अब इस मिरर को थोड़ा सा टिल्ट कर दिया। जो ये टिल्ट किया है ये किस एंगल पे किया है, थीटा एंगल पे, means 90 degree plus theta angle पे हमने इसको टिल्ट कर दिया। तो अब क्या होगा, जब लाइट आएगी और इस लेंस से गुजरेगी तो ये टू थीटा एंगल पे रिफ्लेक्ट हो जाएगी और इस पॉइंट पे स्ट्राइक करेगी, इस पॉइंट की बजाय। तो ये जो एंगल है टू थीटा के साथ रिफ्लेक्ट होगी। तो जो ये डिस्टेंस है, जो हमारा लाइट सोर्स था और जहां पे ये बाद में टिल्ट होकर टकराई, इसको हम बोल देते हैं एम, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। और इस लाइट सोर्स से और इस लेंस के बीच का डिस्टेंस हम बोलते हैं स्मॉल एफ, इसको बोलते हैं फोकल लेंथ। एम इन दोनों के बीच का और एफ इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। तो इसके अकॉर्डिंग जो एम बाई एफ होगा तो वो क्या होगा, एम बाई एफ वो होगा टू थीटा के बराबर, कि जो two theta angle double angle reflect हुआ है वो किसके बराबर है, एम बाई एफ के। यहाँ पे ये डेरिवेशन या ये इक्वेशन हमारी बन जाएगी Auto Collimators के लिए। तो इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। तो ये था Auto Collimator, एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जो एंगल मेजर करने के काम आता था स्मार्ट एंगुलर डेविएशन को। तो thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल लर्न एंड ग्रो पे मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.